हेलो फ्रेंड्स एंड वेल्कम टू चिकीज भाई लोजी अनदर वीडियो इन दिस वीडियो तोड़े विल डिसकस अबाउट परेंटरल प्रोडक्शन में जोब क्यों नहीं करनी चाहिए आज हम लोग अपने इस टोपिक पर बात करेंगे बट अपने इस टोपिक पर बात क के लिए सुद बैच दोनों ही बैचिस की सेप्टेट सेप्टेट जो सब्सक्रिप्टेट की कोस्ट है वह है 299 रुपे और इसके लिए आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक्स मिल जाएंगी वहाँ पे आप लोग सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं उन के तुरू वहाँ पे मेरा कोड अगर यूज करेंगे जो है सी भी 300 ता आप लोगों को 300 का एडिशनल डिसकाउंट मिल जाएगा फ्रेंड से पेरेंटरल प्रोडक्शन की जो जोब है वो बेकार जोब या गलत जोब नहीं होती उन कैंडिडेट्स के लिए जिन या आफ्टर अवर बैचलर डिगरी कि उनको पेरेंटरल प्रोडक्शन में ही काम करना है लाइफटाइम तो फ्रेंड्स उनके लिए ये डिपार्डमेंट बैस्ट होता है और जिन कैंडिडेट्स को ये करना होता है जो ये सोचते हैं कि पेरेंटरल प्रोडक्शन डिपार ये डिपार्टमेंट बेकार है उनको स्टार्टिंग में इस डिपार्टमेंट में नहीं जाना चाहिए चुकि फ्रेंड्स यहां का जो experience होता है वो जो other doses form है लाइक जैसे कि मैंने आप लोगों को बता है capsule, tablet, syrup, suspension, emulsion या फिर आप लोगों का महाँ पे वो experience count नहीं होता तो फ्रेंड्स आप लोगों को अगर parental department में जाना है तो फिर आप लोगों को पूरी जिंदगी parental department में ही रहना पड़ेगा जहां पे injection बनता है वहाँ पे कोई भी oral dose form नहीं बनती लाइक जैसे tablet, capsule, syrup या फिर suspension वहाँ पे ये सब नहीं बनता, वहाँ पे सब injectable बनता है जिसको हम लोग intravenously या फिर intramuscularly जो है patients को inject करते हैं वहाँ पे injection बनता है तो फ्रेंड्स यहाँ का जो sterilization का level होता है parental production department का वो बहुत जादा होता है अगर हम लोग उसका comparison एक other production department से करें जहाँ पे tablet, capsule, syrup suspension, oignement बनती है और friends यहाँ parental department का जो experience होता है जो injectables का experience होता है वो pharma production department में जहाँ पे tablet, capsule, syrup, suspension emulsion, oignement बनती है वहाँ पे वो count नहीं किया जाता है यह मैं आप लोगों को दुबारा यहाँ पे repeat कर रहा हूँ अब इसके पीछे क्या reason है महाँ पे वो count क्यों नहीं किया जाता क्योंकि friends tablet, capsule, syrup, suspension और emulsion इनके जो manufacturing के steps होते हैं वो जादा होते हैं लाइक अगर हम लोग for example बात करें tablet की तो tablet में nine steps होते हैं लाइक जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि वहाँ पे granulation होता है वहाँ पे pressing होती है वहाँ पे other जो है उसकी stripping होती है इस तरह से बहुत सारी steps वहाँ पे होते हैं जबकि जो injectable है जो parental department है यहाँ पे इतने step नहीं होते हैं यहाँ पे two to three steps होते हैं injectable को बनाने में parental production department में और friends से यहाँ पे कि जो line of workflow होता है या जो line of follow होता है वो different different होता है तो friends आप लोगों का मन अगर as a fresher candidate parental production department में जोइन करने का है job को तो आपको यह पता होना चाहिए कि यह experience जिस सिर्फ इसी एक department में जो है count होगा अगर आप लोग अपनी company को switch करेंगे further experience यह अगर किसी department में production के tablet के production में या syrup के suspension के आउनिमेंट में account नहीं होगा फिर आप लोगों को वहाँ पे 0 से start करना पड़ेगा तो यह आप लोगों को पता होना चाहिए और friends जो parental होता है यहाँ पे night जो shift होती है वो compulsory होती है जबकि other जो production है टैबलेट का सीरब का suspension का आउनिमेंट का वहाँ पे night shift compulsory नहीं होती है वहाँ पे थोड़ा relaxation मिल जाता है तो thank you friends, thank you for watching and do subscribe the channel for upcoming videos and latest updates thank you friends